हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग। एक बार फिर से आपका स्वागत है आपके अपने लोकप्रिय यूट्यूब चैनल में। जैसा कि आपको पता है, हमने हज़ार एमसीक्यू की सीरीज़ शुरू की है ऑल HP TET examination के लिए, arts, non medical, medical, JBT, LT के लिए, जिसमें हम ये सब सभी सब्जेक्ट कवर करने वाले हैं। इसका पहला पार्ट हमने पिछले वीडियो में आपके साथ डिस्कस किया और आज की वीडियो पार्ट टू है। इसमें भी हम सोशल स्टडी के टॉप क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। आज हम सिर्फ टेन एमसीक्यू डिस्कस करेंगे ऑल ऑप्शंस के साथ, क्योंकि आज मेरा जो स्वास्थ्य है वो साथ नहीं है, मतलब थोड़ा बीमार हूँ, तो इसलिए आज मैं जो है दस ही क्वेश्चन आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ। तो फ्रेंड्स, आपको ये पता होगा कि सोशल स्टडी में जियोग्राफी, हिस्ट्री, इकोनॉमिक्स और पॉलिटिकल साइंस कवर कर रहे हैं हम इस सीरीज़ में, और इसके साथ ही और विषयों के लिए भी हम जल्दी सीरीज़ लेकर आने वाले हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा यार, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जाकर सब्सक्राइब कर ले, HP TET TGT, उसके साथ ही जो बेल का निशान है उसको भी प्रेस कर ले ताकि आपको रेगुलर नोटिफिकेशन मिलती रहे। गाइज चैनल को प्लीज़ यार ज़रूर सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि बहुत एफर्ट लगता है गाइज वीडियो को बनाने में। तो चलिए फ्रेंड शुरू करते हैं आज की वीडियो को। तो दोस्तों, आज का पहला क्वेश्चन और इस सीरीज़ का इकतीसवां क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है। निम्न में से कौन सा पड़ोसी देश अंडमान द्वीप के सबसे नज़दीक है? तो इसका राइट आंसर है म्यांमार। आपको पता है कि इंडिया में एट यूनियन टेरिटरी है, जिसमें एक है अंडमान निकोबार द्वीप समूह, जिसकी राजधानी पोर्ट ब्लेयर है, और जो ये है इंडिया के ईस्ट साइड में पड़ता है। मैं आपको मैप दिखा देता हूँ। ये यहाँ पे मैप में देख सकते हो, यहाँ पर जो मैं साइन कर रहा हूँ ये अंडमान एंड निकोबार आइलैंड है, और आप यहाँ पे देख सकते हैं कि इसके जो क्लोजेस्ट कंट्री है वो यहाँ पर म्यांमार है। एक सेकंड में जूम कर लेता हूँ, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसके जो नज़दीक है इस ये देश जो है म्यांमार है। इसके अलावा जो गाइस जो और सेवन यूनियन टेरिटरी और है इंडिया की, यहाँ पे देख सकते हैं पुदुचेरी यहाँ पर है, आपको लोकेशन पता होनी चाहिए। इसके साथ ही जो श्रीलंका के क्लोजेस्ट है पुदुचेरी, और यहाँ पर इसके साथ ही जो है लक्षद्वीप है, यहाँ पर इसकी कैपिटल कावरती है। उसी के साथ ही आप यहाँ पे देख सकते हो ये दमन और द्वीप जो इंडिया की एक और केंद्र शासित प्रदेश है। इसके साथ ही दादरा एवं नगर हवेली भी इसी के साथ पड़ती है, जिसकी राजधानी सिलवासा है, दमन और द्वीप की दमन है। और उसके साथ ही आप यहाँ पे देख सकते हो जो पहले जम्मू कश्मीर हुआ करता था, आर्टिकल 370 हटने के पहले उस स्टेट को भी अब डिवाइड किया गया है दो यूनियन टेरिटरी में, जिसमें एक जम्मू कश्मीर जिसकी राजधानी श्रीनगर होगी और विंटर जो जम्मू होगी और समर जो है श्रीनगर होगी। उसी के साथ ही लद्दाख एक नई यूनियन टेरिटरी बनी है जिसकी कैपिटल कारगिल है। इसके साथ ही मैं आपको बता दूंगा चंडीगढ़ भी एक यूनियन टेरिटरी है, और इसके साथ ही सबसे ज़्यादा जनसंख्या वाली यूनियन टेरिटरी दिल्ली है, न्यू दिल्ली है, और ये भी आपको याद रखना है। इसके अलावा मैं आपको एक और चीज़ बता दूं, इंडिया का मैप आपको पता होना चाहिए। आपको ये पता होना चाहिए कि कौन सा स्टेट कौन सी लोकेशन में पड़ता है और को किस स्टेट के क्लोजेस्ट में नेबर में और स्टेट होते हैं, क्योंकि ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। आर्ट्स में बहुत से क्वेश्चन बनते हैं इंडिया की जियोग्राफी पे इस तरह से, तो ये आपको याद होना चाहिए। अगर आप नॉन आर्ट्स स्टूडेंट है, medical, non medical, J B T L T का टेट दे रहे हैं, तब भी आपको इंडिया का मैप आना चाहिए, क्योंकि यहाँ से बहुत क्वेश्चन बनते हैं। तो ये कुछ एक इंपॉर्टेंट जानकारी थी, और अब आपको पता लग गया है कि जो क्वेश्चन था अंडमान निकोबार द्वीप समूह का कि उससे नज़दीक देश कौन सा है, तो म्यांमार है, आप यहाँ पे क्लियरली देख सकते हो। तो इसी तरह से और भी क्वेश्चन बन सकते हैं यूनियन टेरिटरी से। और इसके साथ ही जो सेवन सिस्टर्स ऑफ इंडिया है, यहाँ पे आप देख सकते हैं इनको जो इस ईस्ट साइड में सात राज्य है इनको सेवन सिस्टर्स ऑफ इंडिया कहा जाता है, भारत के पूर्व की सात बहनें। तो ये भी आपको याद होना चाहिए इन सेवन सिस्टर से। और जो इंडिया की एट यूनियन टेरिटरी है यहाँ से बहुत क्वेश्चन बनते हैं, क्योंकि थोड़ा डिफिकल्ट होता है ये लर्निंग करने के लिए, इसलिए यहाँ से बोर्ड वाले क्वेश्चन पूछ लेते हैं। बहरहाल बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कार्बेट नेशनल पार्क स्थित डैश में है। आपको बताना है कि जो कार्बेट नेशनल पार्क है वो किस स्टेट में है। मैं आपको बता दूं कि कार्बेट नेशनल पार्क जो है वो ऑप्शन नंबर सी उत्तराखंड में है और ये देश का सबसे पहला और सबसे पुराना नेशनल पार्क है, ये आपको याद रखना है। कार्बेट नेशनल पार्क जो उत्तराखंड में बहुत बार ये एग्जाम में पूछा जाता है गाइस, बहुत बार, इसलिए इसको आप बिल्कुल लर्न कर ले। इसके साथ ही एक पूछा जाता है काजीरंगा जो वन्य अभ्यारण्य है राष्ट्रीय, तो जो है ये असम में पड़ता है, ये भी एग्जाम में बहुत पूछा जाता है। ये फेमस है एक सींग वाले गैंडे के लिए काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान जो कि असम में पड़ता है। इसके अलावा मैं आपको बता दूं और ऑप्शन यहाँ पे हैं उड़ीसा, उड़ीसा में जो है चिल्का अभ्यारण्य है। कर्नाटक यहाँ पे ऑप्शन है, कर्नाटक में बांदीपुरा और भद्रा अभ्यारण्य है। इसके अलावा केरला में, केरला में परिपमकल्लुम नाम का एक अभ्यारण्य है, ये भी आपको पता होना चाहिए। हालांकि इसमें इंपॉर्टेंट ये ही है Corbett national park, Kaziranga national park जो है वो बहुत बार एग्जाम में आता है। इसके अलावा बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर, किम्बरले प्रसिद्ध है। जो ये किम्बरले है ये एक प्लेस है, एक स्टेट की कैपिटल है, राजधानी है और ये हीरे के लिए बड़ी फेमस है। हीरे की यहाँ पे बहुत खदानें मिली है। मैं आपको बता दूं जो ये किम्बरले है ये साउथ अफ्रीका की, जो साउथ अफ्रीका देश है, साउथ अफ्रीका का एक स्टेट है जिसका नाम है उत्तरी कैप। उत्तरी कैप की कैपिटल है गाइज, ये आपको याद रखना है। किम्बरले ये उत्तरी कैप की राजधानी है और ये हीरे के लिए बहुत ही फेमस है, ये आपको याद रखना है। इसके साथ ही आपको ये भी पता होना चाहिए कि जो देश है विश्व में जो अनेक देश है उनकी कैपिटल भी पता होनी चाहिए आपको, क्योंकि वहाँ से भी क्वेश्चन बनते हैं टेट में। खैर जब क्वेश्चन आएगा ऐसा तो वहाँ पे भी हम कुछ एक कैपिटल्स आपके साथ डिस्कस करेंगे। फिलहाल बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, जो है क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर। दक्षिण अफ्रीका के शीतोष्ण घास स्थल को आ, को क्या कहते हैं? जो आपको पता है कि घास स्थल एक ऐसी जगह होती है जहाँ पर भारी मात्रा में घास पाया जाता है, शीतोष्णीय कटिबंधीय जंगल भी कहा जाता है। और आपको यहाँ पर आ, मैं बता दूं कि अलग अलग देश के अलग अलग नाम होते हैं उस तरह के जहाँ पे घास स्थल पाया जाता है। तो यहाँ पे दक्षिण अफ्रीका का पूछा तो दक्षिण अफ्रीका की उस घास स्थल भूमि को बेल्ट कहा जाता है।
ऑप्शन ए है पंपास। जो पंपास है गाइज ये शीतोष्णीय घास स्थल है, अर्जेंटीना देश में है और अर्जेंटीना के साथ ये ब्राज़ील और उरुग्वे के भूमि में भी पड़ता है। तो ये तीनों देश में ये शीतोष्णीय घास स्थल है। इसके अलावा यहाँ पे डाउन है, डाउन नहीं है गाइज, डाउन्स है, ये थोड़ा टाइपिंग में मिस्टेक हो गई है बोर्ड वालों से। डाउन्स है, जो डाउन्स है ये ऑस्ट्रेलिया में पड़ता है। इसके अलावा प्रेइस है, जो ये प्रेइस है गाइज ये उत्तरी अमेरिका में पड़ता है। तो ये भी जियोग्राफी से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ से बनता है। जो भी घास के शीतोष्णीय बंद होते हैं, कटिबंधीय वन होते हैं, ये आपको याद होने चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस तरह के क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछे जाते हैं टेट के। बहुजन समाज पार्टी की स्थापना किसने की थी? तो ये आपको बताना है। इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, कांशीराम। जो कांशीराम है उन्होंने बहुजन समाज पार्टी जिसको बसपा कहते हैं उसकी स्थापना की थी। उन्नीस सौ चौरासी में बसपा की स्थापना हुई थी और वर्तमान समय में मायावती जो है ये इसकी अध्यक्ष है और ये यूपी की उत्तर प्रदेश में मुख्य रूप से ये पार्टी का ज़्यादा उत्तरदायित्व है, मतलब जिसे कहते हैं कि प्रभुत्व प्रभुत्व है। तो गाइज इसके साथ ही आपको मैं बता दूं जो यहाँ पे ऑप्शन है doctor B R Ambedkar. Doctor B R Ambedkar को इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशन मेकर के नाम से जाना जाता है, भारतीय संविधान के निर्माता। और ये भारतीय संविधान निर्माण के लिए जो संविधान सभा बनाई थी उसके प्रारूप कमेटी जो ड्राफ्ट कमेटी है उसके अध्यक्ष थे। और जे एल नेहरू, जवाहरलाल नेहरू को तो जानते हैं आप, ये भारत के प्रथम प्रधानमंत्री रहे हैं। इसके अलावा गाइज मैं एक चीज़ आपको और एडिशनल यहाँ पे बता दूँ, इसके अलावा जो जैसे और नेशनल पॉलिटिकल पार्टी है उनका भी आपको पता होना चाहिए कि वो कब उनका स्थापना वर्ष था। जैसे आईएनसी है, इंडियन नेशनल कांग्रेस, इसकी स्थापना अठारह सौ पचासी को हुई थी, ये आपको पता होना चाहिए किसके द्वारा की गई थी। इसके जो मुख्य श्रेय जाता है वो ए ओ ह्यूम को जाता है, ए ओ ह्यूम को जाता है। और ए ओ ह्यूम ही भारतीय नेशनल कांग्रेस पार्टी के प्रथम अध्यक्ष थे। इसके अलावा बीजेपी जो है, बीजेपी बहुत सॉरी भारतीय जनता पार्टी जो है गाइस, बीजेपी, इसकी स्थापना 1980 को हुई थी, ये आपको याद रखना है। और इसका मुख्य श्रेय अटल बिहारी वाजपेयी और लाल कृष्ण आडवाणी को जाता है। इसके अलावा जो सीपीआई है, Communist Party of India, Communist Party of India 1925 में इसकी स्थापना हुई थी। गाइज ऐसा ना समझे कि मैं फालतू में ये चीज़ बता रहा हूँ, क्योंकि इंडिया की पॉलिटिकल पार्टी की एस्टेब्लिशमेंट ईयर ज़रूर एग्जाम में पूछी जाती है, इसलिए मैं इनको यहाँ पे एडिशनल बता रहा हूँ, क्योंकि पूछा जा चुका है हर एग्जाम में कुछ ना कुछ पार्टी का पूछा जाता है, क्योंकि टेट में ऐसी ही नॉर्मल चीज़ें आपसे पूछी जाती हैं, तो आपको ये याद होनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा देश बॉक्साइट का सबसे बड़ा उत्पादक है? तो गाइज इस तरह के क्वेश्चन भी आते हैं, जैसे हर एक कंट्री या हर एक स्टेट या हर एक कोई भी प्लेस किसी फेमस चीज़ के लिए जाना जाता है तो वो आपको याद होना चाहिए, मतलब कॉमनली उनको जानते हैं। जैसे जो बॉक्साइट है, बॉक्साइट के लिए जो जाना जाता है वो जाना जाता है तो इसका राइट आंसर है वो है option number C Australia. Guys इसके अलावा मैं आपको बता दूं जो और जैसे क्वेश्चन आता है कि कॉफ़ी विश्व में कॉफ़ी के लिए प्रसिद्ध कौन सा देश है, तो वो ब्राज़ील है कॉफ़ी के लिए। और चीनी का कटोरा, ये क्वेश्चन भी बहुत बार आता है कि चीनी का कटोरा किस देश को कहते हैं, तो वो क्यूबा को कहते हैं। ये आपको याद रखना होगा क्योंकि ये क्वेश्चन एग्जाम में बनते हैं, पूछे जाते हैं। इसलिए मैं बता रहा हूँ कि गाइस हर एक कंट्री या स्टेट की अपनी एक विशेषता होती है जो फेमस होते हैं किसी भी पर्टिकुलर चीज़ के लिए, वो आपको याद होना चाहिए क्योंकि डायरेक्ट क्वेश्चन पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किसने भारत में सहायक संधि की शुरुआत की थी, ये आपको बताना है। तो इसका सबसे पहले तो मैं राइट आंसर बता दूं, उसके बाद मैं बताता हूं कि सहायक संधि क्या थी। तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी है, लॉर्ड वेलेजली। जो लॉर्ड वेलेजली है इनको जो है भारत में सहायक संधि की शुरुआत इन्होंने की थी। और मैं आपको बता दूं कि सहायक संधि क्या थी। सहायक संधि ईस्ट इंडिया कंपनी और भारत के जो रियासत के शासक थे उनके मध्य हुई थी। ईस्ट इंडिया कंपनी और इंडिया की जो रियासतें हैं उनके बीच में ये सहायक संधि हुई थी लॉर्ड वेलेजली के द्वारा। और इसमें जो है मुख्य विशेषता इसकी ऐसी थी कि इसमें इंडिया का जो सेना बल था, सशस्त्र बल था, इंडिया की आर्मी को चेंज करके ब्रिटिश सेना को आ, मतलब सिक्योरिटी के लगाया गया, एस्टेब्लिश किया गया इंडिया में। और उसके फलस्वरूप ये हुआ कि इंडिया ने इसके कुछ वर्ष बाद अपनी सारी जो सैन्य शक्ति थे उसको खो दिया था। और इस तरह से ये एक बहुत ही बड़ा मतलब अंग्रेज़ों के प्रसार के लिए एक बहुत बड़ी चूक हुई थी भारत की तरफ से, भारत के शासकों की तरफ से। तो ये आपको याद होना चाहिए, ये चीज़ भी पूछी जाती है हर एक जो लॉर्ड जो जनरल गवर्नर रहा है इंडिया का, वहाँ से ये चीज़ पूछी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसके अलावा गाइज ये एडिशनल इन्फॉर्मेशन मैं यहाँ पे दे दूँ, आपको पता होगा कि जो लॉर्ड कैनिन है, लॉर्ड कैनिन को जो थे ये भारत के प्रथम वायसराय थे और इनके टाइम में ही अठारह सौ सत्तावन में देश में प्रथम व्यापक विद्रोह हुआ था। और आपको पता है कि अठारह सौ सत्तावन के बाद ही देश में इंडिपेंडेंस जो स्वतंत्रता संग्राम के लिए क्रांति शुरू हो चुकी थी। तो उस टाइम जो देश के गवर्नर थे, गवर्नर जनरल थे, वो कौन थे? लॉर्ड कैनिन थे। और लॉर्ड कैनिन को विधवा विवाह पुनर् पुनर्विवाह अधिनियम के जो बिल है वो इन्होंने लागू किया था। विधवा पुनर्विवाह अधिनियम लागू करने वाले भी जो गवर्नर जनरल थे वो लॉर्ड कैनिन थे। ये क्वेश्चन भी बहुत बार पूछा जाता है लॉर्ड कैनिन का। और इसके साथ ही ऑप्शन नंबर जो डी है ये भी इंपॉर्टेंट है, Lord Mayo. Guys Lord Mayo ने अठारह सौ बहत्तर में फर्स्ट टाइम इंडिया में जो है जनगणना की थी, प्रथम जनगणना। ये भी क्वेश्चन इस तरह से बनता है कि प्रथम जनगणना भारत में कब हुई थी, तो आधिकारिक रूप से प्रथम बार जनगणना अठारह सौ बहत्तर में हुई थी। किसके कार्यकाल में? तो लॉर्ड मेयो के टाइम में हुई थी, यह क्वेश्चन आता है। तो इस क्वेश्चन से आप देख सकते हैं खुद ही तीन चार क्वेश्चन आपके क्लियर हुए, तो ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सतारह सौ सत्तावन में प्लासी की लड़ाई में सिराजुद्दौला को किसने धोखा दिया था? तो ये क्वेश्चन भी बड़ा इंपॉर्टेंट है। इसके पहले आपको पता होना चाहिए कि जो प्लासी की लड़ाई है वो कहाँ पे हुई थी। प्लासी की लड़ाई एक प्लासी नामक स्थान पे हुई थी जो पश्चिम बंगाल में एक स्थान था। इसमें गाइज मैं आपको बता दूं कि प्ला, प्लासी की लड़ाई में हुआ क्या था। तो इस लड़ाई में मैं ब्रिटेन के जो ब्रिटिश सेनापति थे क्लाइव, ब्रिटिश सेनापति जो क्लाइव थे जो बाद में इंडिया के गवर्नर जनरल बने, उसके और बंगाल के नवाब जो था ये सिराजुद्दौला, इनके बीच में, और ये जो युद्ध है ये सतारह सौ सत्तावन में हुआ था प्लासी का युद्ध। और ये आपको याद रखना है किसके मध्य हुआ था। तो ये जो ब्रिटिश के सेनापति क्लाइव और बंगाल का नवाब जिसे सिराजुद्दौला जो है इसको बंगाल का नवाब कहते थे, इनके मध्य हुआ था। और इसमें जो ये शासक है सिराजुद्दौला, ये जो है पराजित हुए थे क्योंकि इनके साथ जो धोखा किसने किया था, जो ऑप्शन नंबर सी है यहाँ पर मीर जाफ़र, मीर जाफ़र इसी का ही सदस्य था, इसी के शासन में काम करता था। इसने जो है इसको धोखा दिया था सिराजुद्दौला को और उसके परिणाम स्वरूप ही ये इसकी पराजय हुई थी इस युद्ध में, प्लासी की लड़ाई में। तो ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, कब और कहाँ गदर पार्टी का गठन हुआ था? तो ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है। आपको ये पता होना चाहिए कि अमेरिका में नाइनटीन थर्टीन, उन्नीस सौ तेरह को गदर पार्टी की स्थापना हुई थी। तो ये क्या है गाइज, इसको मैं बता दूं। इसकी स्थापना का मुख्य उद्देश्य यह था कि जो अंग्रेजी समुदाय को ख़त्म करना, मतलब इंग्लिश जो लोग थे उन्हें हमारे देश में काफ़ी शासन कर रहे थे, तो उसको ख़त्म करना। और आप जानते हैं कि जब ये गदर पार्टी बनी, जैसे नाइनटीन थर्टीन में बनी, तो बहुत सारे जो समुदाय के लोग हैं, भारतीय समुदाय के लोग विश्व के विभिन्न विभिन्न देशों में रहने लगे थे। तो अमेरिका में भी रहते थे, कुछ इंग्लैंड में रहते थे, डेनमार्क, स्कॉटलैंड, मतलब वो हर जगह फैले थे। तो जो अमेरिका में इसको एस्टेब्लिश करने का यही था कि वहाँ पे जो है न्यूज़पेपर के माध्यम से, मीडिया के माध्यम से भारत की जो आवाज़ है उसको वर्ल्ड के सामने लाने की कोशिश की गई। और ये इसका गदर पार्टी का एम था, क्योंकि इंडिया में तो इंडिया के लोगों की आवाज़ दबाई जाती थी ब्रिटिश गवर्नमेंट के द्वारा। और इसके जो अध्यक्ष है, ये भी कई बार एग्जाम में पूछा जाता है, गदर पार्टी की जो स्थापना की थी वो किसने की थी? सरदार साहिब सिंह भाकना। तो इनके द्वारा इसकी स्थापना हुई थी। तो अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और आइए हमारा आज का लास्ट क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन है, साइमन कमीशन के कितने सदस्य थे? ये आपको पता होना चाहिए। जो साइमन कमीशन है, तो साइमन कमीशन के सात सदस्य थे गाइज। और ये भारत कब आया था? तो उन्नीस सौ अट्ठाईस को साइमन कमीशन जो है भारत आया था। और इस का क्या था, जो सात ब्रिटिश संसद जो थे, इन्हीं को ही साइमन कमीशन के रूप में जाना जाता है। जो सात मेंबर आए थे इंडिया ब्रिटिश जो पार्लियामेंट मेंबर ऑफ पार्लियामेंट थे, ये सांसद थे, उनका एक समूह आया कमीशन के रूप में इंडिया में, जो कि ब्रिटिश के द्वारा बना चलाए जा रहे संविधान की निरीक्षण के लिए इंडिया भेजा गया था और इन्होंने दस साल तक इंडिया में निरीक्षण किया था। और इस इन्हीं के विरोध में जो लाला लाजपत राय है उनको एक लाठी लगी थी। लाला लाजपत राय काफ़ी बड़ा नाम है, आप जानते हैं कि देश की स्वतंत्रता में उनके ऊपर जब वो साइमन कमीशन का भारत में आने पर विरोध कर रहे थे, <coughs> सॉरी गाइस आज थोड़ा स्वास्थ्य ठीक नहीं है, तो जो है उनकी मृत्यु हो गई थी जब वो साइमन कमीशन का विरोध कर रहे थे। तो ये आपको याद होना चाहिए कि लाला लाजपत की राय की मृत्यु जो है वो किस जन आंदोलन को जब वो प्रमोट कर रहे थे, मतलब चला रहे थे, तो साइमन कमीशन के विरोध के दौरान उनकी मृत्यु हो गई थी लाठी लगने से। उस टाइम वो घायल होते और बाद में उनकी मृत्यु हो गई थी। तो ये क्वेश्चन था कि कितने मेंबर आए थे, वो सात आए थे। तो गाइज़ इस सीरीज़ को हम जारी रखेंगे आगे। आज थोड़ा हेल्थ ठीक ना होने के कारण ये वीडियो मतलब जैसे कैसे बना लिया, बड़ा ही एफर्ट लगे इसमें। तो आज के लिए बस इतना ही फ्रेंड्स, जल्दी ही मिलते हैं। शायद कल एक दो दिन वीडियो ना आए क्योंकि स्वास्थ्य ठीक नहीं चल रहा है। बाकी कोशिश करूँगा कि जल्दी ही आपके लिए और भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लाए। अगर कोई मिस्टेक हुई है तो उसके लिए सॉरी का इच्छुक हूँ। तो ओके गाइज, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।